transformer का full load current कैसे निकालते हैं, बहुत ही इजी वे में बता दूंगा और आगे जाके आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी transformer के full load current में। एक शॉर्टकट ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों transformer का क्या निकाल रहा है अभी, full load current, current, ठीक है, three phase transformer का है, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहले हमको अभी हम एक एग्जाम्पल लेके चल लेते हैं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए दोस्तों ले लेते हैं हम एक एक हज़ार kva के transformer का full load current क्या है। आपको शॉर्ट ट्रिक है ना, उसका मैं प्रूफ भी दूंगा अभी, पहले एग्जाम्पल ले लेते हैं। एक हज़ार kva के transformer का full load current क्या आएगा, ठीक है। तो एक kva का formula जैसा आपको पता है दोस्तों क्या होता है, root three voltage I upon one hundred. तो दोस्तों अभी हमको करंट निकालना है ना, करंट निकालना है, करंट का फुल, full load, तो करंट निकालना है। तो दोस्तों ये एक हज़ार तो इधर आ जाएगा और ये इधर नीचे आ जाएंगे, तो kva multiply by one thousand upon root three की वैल्यू हमको पता है one point seven three two और साथ में वोल्टेज, ठीक है। तो वोल्टेज अभी हम चार सौ पंद्रह लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जितना भी है ये आपके चार सौ पंद्रह वोल्टेज के ऊपर मैं ट्रिक भी जो बताऊंगा चार सौ पंद्रह वोल्टेज के ऊपर बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी kva हम पुट करते हैं एक हज़ार kva, तो एक हज़ार kva पुट करा हमने, मल्टीप्लाई करना है हमको एक हज़ार से, एक हज़ार और one point seven three two into चार सौ पंद्रह। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा एक दो तीन चार पाँच छः डिवाइड बाय इन दोनों का मल्टीप्लाई आता है दोस्तों सात सौ अठारह, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया सात सौ अठारह। अब इसको डिवाइड कर देते हैं, मैं डिवाइड कर देता हूँ। तो दोस्तों डिवाइड करने पे आया, इसको डिवाइड करने पे आया one three nine two ampere, ठीक है। तो हमारे जो transformer है थ्री फेज का, थ्री फेज जो transformer है अगर वो चार सौ पंद्रह वोल्टेज निकाल रहा है आउटपुट में तो वो तेरह सौ बानवे एम्पियर उसका full load current है। पर दोस्तों हमको full load current पे कभी transformer को ऑपरेट नहीं कराना चाहिए, तो हमको मैक्सिमम उसकी लाइफ बढ़ाने के लिए, transformer की लाइफ ज़्यादा रखने के लिए, तो हम उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सेवेंटी फाइव और कहीं कहीं पे एट्टी लेके चलते हैं। हम वैसे एटी, एटी परसेंट के ऊपर कनेक्ट नहीं करते हैं, पर हम जैसे सेवेंटी फाइव परसेंट कनेक्ट कर लेते हैं, तो सेवेंटी फाइव निकाल लेते हैं। तो इसका सेवेंटी फाइव कितना होगा दोस्तों, तो दोस्तों मैंने इसको डिवाइड कर दिया है, ए पे पिचहत्तर परसेंट, तेरह सौ बानवे इंटू पिचहत्तर बटा सौ, पिचहत्तर परसेंट निकाल लिया, तो हमारा आया एक हज़ार अड़तालीस एम्पियर। हम इस पे एक हज़ार अड़तालीस एम्पियर लोड का एम्पियर कनेक्ट कर सकते हैं। इसका full load current तो है तेरह सौ बानवे, पर हम सेवेंटी फाइव परसेंट ही ओनली कनेक्ट करेंगे। किस वजह से? क्योंकि इस transformer की एफिशिएंसी लाइफ अच्छी रखने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों अब आपको एक ट्रिक जो बोलता था मैंने, तो ट्रिक है दोस्तों, आपको कभी भी किसी भी full load current निकालना है तो आप हमेशा वन पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वन पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। पर दोस्तों ये full load current आएगा, ये हमेशा full load current आएगा। इससे मल्टीप्लाई करने पे आपको बाद में सेवेंटी फाइव परसेंट निकाल के उस पर जो एक्चुअल जो हम करंट कनेक्ट कर सकते हैं उस पर, तो वो निकालने के लिए आपको इसका सेवेंटी फाइव परसेंट निकालना है। तो दोस्तों अभी इसका किसी का देख लो, इसका देख लेते हैं, जैसे अभी एक हज़ार के वी है, एक हज़ार के वी का हमारा कितना आया था full load तेरह बानवे, और अगर इसको हम वन पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा हमारा चौदह सौ एम्पियर। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपकी ट्रिक भी आगे जाके काम आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की वीडियोस हिंदी में बनाता रहता हूँ और अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो। धन्यवाद।